हेलो फ्रेंड्स स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल इजी ब्यूट्यू टिप्स में आज मैं आपको इसकीन वाइटनिंग और टाइटनिंग के बारें बताऊंगी कि हम अपनी स्कीन टाइट और वाइट कैसे बना सकते हैं जी फ्रेंड्स हम नैश्रल तरीके से नखा हुआ है जी फ्रेंड्स हमें चाहिए किया लैमन हनी शेहर बेशन और एक एग जी फ्रेंड्स इन नैश्रल तरीके से अपनी स्कीन टाइट और वाइट कर सकते हैं इनके कोई साइड एफेक्ट भी नहीं है भार के प्रोड़क्ट जो होते हैं उनमें कैमिकल और साइड नैश्रल तरीकों में कोई साइड पैक्ट होता है जी फ्रेंड्स आज में आपकर बदाती हूं कितनी क्वान्टिटी में हमें क्या के डालना है जानी की एक चमछ हमें नीबू का रश चाहिए जुसरा यह शहद रिख जी फ्रेंड्स हमें शहद भी एक चमछ यह एक अंडा इसमें से हमें यालो पार्ट अलग करना है और इसका जो वाइट पार्ट है वो हमें लेना है आईए मैं अपनी वीडियो शुरू करती हूं आपको बताती हूं देखिए यह मैंने एक का यालो पार्ट अलग कर लिया है और मैंने यह पेस्ट त्यार करके रखा हुआ था जिसमें मैंने नीबू एक चम्मच शहद एक चम्मच बेसन एक चम्मच और एग मैंने डाला है अब ये इसका पेस्ट तयार हो चुका है और हमें अप्लाई कैसे करना है अपने फेस पे ये मैं आपको बताती है आप इसे हैंड में लें और अपने फेस पे अप्लाई करें जी फ्रेंड्स इसे पील आफ की तरह लगा लें और जब ये सूख जाए अच्छा सा तो फिर इसे पील आफ की तरह नीचे ही डायरेक्शन से उपर की तरफ नीचे से उपर की तरफ हमें उतारना है इससे हमारे स्कीन टाइट और वाइट दोनों ही होगी अब मैं आपको बताती हूं लैमन हनी बेसन और एक के फाइदे के फा और पूरा देखना अब मैं इहनके फाइदे कर बारहिए बताओंगे के इन से फायदे करे हमारा ओफ लैमन जो होटा है हमारे स्कीन के लिए बहुत जाधा फाइदसम्न इसमें एंटी अक्सिदियन होता है जो हमारे फेस की गंधगी को बहार निकालता और फेस को साफ करता और ब्राइट करता है दूसरा है हानी हमारे स्किन को लो लाने के लिए और चमकदर बनाने के लिए बहुत फाइर मल दे और हमारे स्किन को मॉश्राइज भी करता है एक में ऐसा एस्ट्रोजन होता है जो हमारे फेस के पोर्स को श्रिंक करके टाइट बनाता है पेसन दाग दरूर देखेगा और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलेगा